नमस्कार दोस्तों, आज हम अध्ययन करेंगे ओमप्रकाश वाल्मीकि की कहानी सलाम का। ओमप्रकाश वाल्मीकि के सलाम कहानी संग्रह की कहानियाँ दलित जीवन की व्यथा, दलितों के जीवन संघर्ष तथा उनकी बेचैनी की कहानियाँ हैं। इस कहानी संग्रह की पहली कहानी का नाम है सलाम। भारत में परंपरा के नाम पर कुछ ऐसी प्रथाएँ हैं जो अमानवीय हैं। उन्हीं में से है एक सलाम प्रथा, जिसको केंद्र में रखकर कहानीकार ओमप्रकाश वाल्मीकि ने जातिभेद के कारण होने वाले अन्याय अत्याचार का चित्रण किया है। भंगी चूहड़े जाति में प्रचलित शादी के समय अपमानित तथा निंदित करने वाली सलाम या सरनाम प्रथा को केंद्र में रखकर सलाम यह कहानी लिखी गई है। कथानक का आरंभ हरीश की शादी से होता है। बारात में परिवार वालों के अलावा उसका प्रिय दोस्त कमल उपाध्याय भी है। देहरादून में हरीश और कमल उपाध्याय सहपाठी और घनिष्ठ मित्र हैं। जुम्मन की बेटी से शादी करने के लिए जिस गाँव में हरीश की बारात आई है, वहाँ रांघड़ समुदाय के लोगों का बाहुल्य और वर्चस्व है। रांघड़ समुदाय के लोग चूहड़े समुदाय से नफरत और हीन व्यवहार रखते हैं। हरीश सलाम की प्रथा निभाने से इनकार करता है, जिसमें विवाह के बाद नवविवाहित वर वधु को उच्च वर्णियों के दरवाजे पर जाकर सलाम करना होता है। यह रस्म दूल्हे दुल्हन दोनों को अपने ससुराल में निभानी पड़ती है। हरीश अपने परिवार वालों को समझाते हुए कहता है कि मैं इस रिवाज को आत्मविश्वास तोड़ने की साजिश मानता हूँ, यह रस्म बंद होनी चाहिए। रांघड़ जब ब्राह्मणवादी व्यवस्था को टूटते देखता है तो वह जुम्मन के घर जाकर पूरे बारातियों के सामने डांटता है। कहता है, जुम्मन, तेरा जमाई सलाम पर क्यों नहीं आया? तेरी बेटी का ब्याह है तो हमारा भी कुछ हक बनता है। जो नेक दस्तूर होता है उसे निभाना ही पड़ेगा। हमारी बहू बेटियाँ घर में बैठकर इंतज़ार कर रही हैं, उसे जल्दी लेके आ जा। इस पर जुम्मन कहता है कि चौधरी जी, जो सज़ा दोगे भुगत लूँगा, बेटी को विदा हो जाने दो। जमाई पढ़ा लिखा लड़का है, गाँव देहात की रीत ना जाने हैं। अंततः सलाम पर गए बिना ही गाँव से बारात विदा हो जाने में हरीश को सफलता मिलती है और वह स्वाभिमान तथा आत्मविश्वास बचाने में सफल हो जाता है। दूसरी तरफ जाति से ब्राह्मण परंतु जाति भेद का विरोध करने वाला हरीश का मित्र कमल सुबह गाँव की चाय की दुकान पर जब चाय पीने जाता है तो चाय वाले के द्वारा उसका परिचय पूछने के बाद उसे चाय नहीं मिलती, बल्कि अपमान का सामना करना पड़ता है। चाय वाला मानने को तैयार ही नहीं था कि एक दलित की शादी में कोई ब्राह्मण आ सकता है। कमल बार बार कहता है कि मैं चूहड़ा नहीं हूँ, मैं उपाध्याय हूँ, ब्राह्मण हूँ, लेकिन दुकानदार उसका उपहास करता है।
कमल उपाध्याय को दलित समझे जाने पर उसका हृदय आहत हो जाता है और वह वहाँ एक पल भी ठहर नहीं पाता। तब अनुमान लगाया जा सकता है कि जो दलित सदियों से जातीय उत्पीड़न के अमानवीय व्यवहार को झेल रहा है, उसे कितनी पीड़ा होती होगी। अपमान और अनादर सहकर कमल उपाध्याय को पंद्रह वर्ष पुरानी घटना याद आती है, जब कमल अपने दोस्त हरीश को पहली बार अपने घर ले गया था। माँ से मिलवाने के बाद खाना खाते समय मुँह में पहला कौर रखते ही हरीश की जाति जानकर कमल की माँ आँख बबूला हो गई थी। तब कमल को झन्नाटेदार थप्पड़ पड़ा था। हरीश को हरामी आदि गालियाँ देकर घर से भगा दिया था। कमल फटी आँखों से माँ के गुस्से से भरे चेहरे को देखते रह गया था। कमल के बाल मन में एक दरार पैदा हो गई थी। वह चुपचाप जाकर अपने कमरे में लेट गया था। ढेरों सवाल उसके मन को कचोट रहे थे। आखिर माँ ने ऐसा क्यों किया? क्या कमी है हरीश में? हरीश को दुत्कार कर भगा देने के बाद कमल की माँ द्वारा पूरे घर की धुलाई और गंगाजल छिड़क कर ज़मीन का पवित्र किया जाना आखिर किस सभ्यता और संस्कृति का सूचक है? शहर से गाँव में ब्याह के लिए गई बारात से शुरू हुई कहानी का अंत 10-12 साल के बच्चे के मन में जाति एवं धर्म की दीवारों की घृणा से होता है। जब इसी समाज का स्कूल में पढ़ने वाला 10-12 साल का लड़का दीपू खाना बनाने वाले व्यक्ति का धर्म गलत समझकर खाने से इनकार करता है, अपने आप को उस खाना बनाने वाले व्यक्ति से बहुत ऊपर मानता है। यह देखकर सलाम प्रथा को तोड़ने का साहस करने वाले हरीश तथा उसका साथ देने वाले मित्र कमल की आँखों में पराजय की भावना दिखाई देती है। दोनों सोचते हैं कि सलाम प्रथा को तोड़ दिया, पर भेदभाव की यह भावना समाज को और कितना तोड़ेगी। कहानी की विशेषता, कहानी दलित वेदना पर आधारित है। शिक्षा के कारण दलित समुदाय में आई चेतना के कारण कुप्रथा का विरोध और आत्मसम्मान का बोध जागृत हुआ है। कहानी के नायक हरीश के माध्यम से कथाकार ने दलितों को अपमानित करने वाली इस रीति को तोड़कर स्वतंत्र चेतना का संदेश दिया है। राजेंद्र यादव ने इस कहानी को ब्राह्मणवाद के विरोध की कहानी कहा है। अस्पृश्यता के दंश को झेलने वाले समाज के लिए आज भी ढेरों कानून बन गए हैं, संवैधानिक व्यवस्था भी लागू है, परंतु भारतीय समाज अस्पृश्यता से अभी तक पूर्णतः मुक्त नहीं हो सका है। दलित वर्ग में जन्मे हरीश की शादी में दोस्त कमल उपाध्याय का अतिरिक्त उत्साह और घर परिवार के सदस्य की तरह सारी व्यवस्था में शामिल होना समाज की दूरियों को मिटाने की कहानी बन गई है।